नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप न्यूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं तो खबरों की और आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्कियों पर बिहार में साल में 3-6 लाख आए वाले लोगों को मिलेंगे सरकारी फ्लैट जानिये क्या है पूरी प्रक्रिया ना हाइकोट ने निकाली वेकेंसी बारवी पास है तो बन सकते हैं स्टेनो ग्राफर एरियल सर्वे टीम की मदद के लिए भागलपुर पहुचा दूसरा चार्टर विमान गंगा नदी के दोनों और की जा रही है फोटोग्राफी बिहार के पोलिटेकनिक संगस्थानों में इसी सत्र से हिंदी में होगी पढ़ाई विभाग ने भेजा दिसाने देश बिश्व किडनी दिवस पर पारस हमाराई होस्पिटल के मरीजों को किया गया प्रोथसाहे डॉक्टर बोले संयमित धिनचरिया जरूरी इस वक्त की बड़ी खबर यूपी में जीत के बाद बीजेपी बोले मुकेस साहनी को मंत्री पद से हटाया जाए बिहार में परियाटकों को मिलेगी गोवा, चिन्ने जैसी सुवीधा, बोले मंत्री मार्च तक तैयार हो जाएंगे कई नए स्पोर्ट बिहार में जल्द होगी CDPO की बाहली, बोले मंत्री मदन साहनी, आंगनबाडी केंद्रों की मुख्याले स्थर से होगी जाँच BPSC की 67 प्रारंभिक प्रतियोगिता परिक्षा की तारिक बढ़ गई है, अब यहाँ परिक्षा 30 अप्रेल की जगह, अब 7 मैं को होगी, परिक्षा का विस्तरित कायरकरम बाद में प्रकासित किया जाएगा, मालूम हो कि 802 पदो के लिए यहाँ परिक्षा होने जा रही थ PT परिक्षा का सेंटर बनाने में दिक्कत हो रही है, इसलिए यह तिति बढ़ाई गई है, इससे पहले भी अभ्यातियों की बड़ी संख्या की वज़ा से 23 जनवरी को होने वाली परिक्षा को इस्तरगित किया गया था, आयों के कई पदाधिकारी और कर्मी के कोरोना पोज एट की तरज पर आवास बनाने के लिए भागलपूर जीला प्रसासन आधा एकर सरकारी जमीन की तलास कर रही है, भागलपूर सहर में जमीन उपलब्द नहीं होने के कारण नातनगर और जगदिसपूर के अंचला धिकारी को जमीन खोजने को जिम्मा दिया गया है, जमीन मिलने के बाद निर्मान की प्रक्रिया सुरू हो जाएगी, यह मल्टी स्टोरी विल्डिंग करीब 43,560 वर्ग मिटर में बनेगी, जिसमें कम्यूनिटी हॉल, चिल्डेन पार्क, कार पार्किंग, खेल ग्राउन, मिनी होस्पिटल और छोटा बाजार भी बनाया जाएगा, यह घर उन जरुवत मंदों को मिलेगी, जिनके पास न जमीन है और नहीं अपना घर, ऐसे मकानों के लिए कुछ सर्ते भी निर्धालित की गई है, यह मकान सिर्फ वैसे लोगों को मिलेंगे, जो पाच वर्ष से जादा समय से सहर में रह रहे हैं, और जिनके पास न तो जमीन है और नहीं रहने को मकान, इसके साथ ही मकान पाने वाले लोगों को 3-6 लाग तक आई होनी चाहिए, आवेदकों की संख्या को देखते हुए, लोट्टी के मायदम से मकान आवंटित किये जाएंगे, जरुरत मंद लोगों के चैन के लिए सर्वे भी कराया गया है, पटना कि पारस हमाराई अस्पिताल ने विश्व किड्नी दिवस के अवसर पर किड्नी मरीजों को इस मरिती चिन दे कर पोच्छाहित किया, पारस अस्पिताल में किड्नी प्रत्यारूपन करा चुके, यहां इलाजरत और डायलेसिस करवाने वाले मरीजों को इस मरिती चि किड्नी रोग नई महामारी के रूप में फैल रहा है विश्व की आबादी का 10 प्रतिसत हिस्सा किड्नी रोग से ग्रसित है इसका मुझ्य कारण अनियंत्रित डाइबिटीज और रक्तिचाप है मोटापा संक्रमन पत्री तथा विना डॉक्टर की सला के दर्ध निवारक और एंटिबायोटिक का इस्तेमाल वे किड्नी रोग का बड़ा कारण है किड्नी रोग विभाग के कंसल्टेंट डॉक्टर संतोस ने बताया कि संयमित दिनचरिया सही खानपान सीमीत मात्रा में चीनी वा नमक का सेवन तथा नियंत्रित मदों में एवं रक्तचाप जरूरी ह किड्नी के रोग में चेहरा पैर में सुजन, फूक की कमी, मितली, उल्टी, कमजोरी, ठकावट के लक्षन होते हैं कभी कभी कोई तकलिफ नहीं भी रह सकती है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने के बाद भारतिय जनता पार्टी के विधायक और नेता आगे बढ़कर बयान दे रहे हैं उत्तर प्रदेश में बीजेपी को हराने का संकल्प लेकर जुनाव मेदान में उत्रे विएपी अध्यक्ष और मंत्री मुकेश साहनी को जीत तो हासिल नहीं हुई लेकिन बिहार में अब उनके मंत्री पद की कुरसी खत्रेन में नजर आ रही है बीजेपी से बीजेपी के बिधायक हरी भुसन ठाकूर बचौल ने मुकेश साहनी को मंत्री पद से हटाया जाने की मांग कर दी है बीजेपी बिधायक ने कहा कि मुकेश साहनी हवा में चले गया है और अब आगे वह बिहार में मंत्री नहीं रहेंगे बचौल ने काया कि मुकेश सानी को मंत्री नहीं रहने देना चाहिए उन्हों ने काया कि हम उनकी पार्टी में अब तोड़ फोड मचाएंगे हम लोग पूर्जोर विरोध करेंगे बीजेपी नित्युत में मुकेश सानी को मंत्री पद से हटाने की मांग करेंगे बिहार राज के परियाटन स्थलो पर परियाटक गोवा चिन्ने की तरज पर पारासल वोट जेट अलेक और अन्य बड़ा छोटा बोट पैडल बोट का आनंद मार्च अंत तक ले पाएंगे इसकी शुरुआत पस्चिमी चंपारन के अमवामन परियाटक के इस्थल से करने का नीने लिया गया है परियाटन मंत्री नारायन प्रसाद निकाया की बिहार परियाटन को आकरसक बनाने तता कुछ अलग तरह की अनुवति कराने के लिए परियाटकों को मनभावन उप्योगी अनंदित पारासल वोट फ्लोटिंग जेटी स्पीड बोट जेट अटेक बनान बंपर समेत बड़ा वचोटा बोट का प्रयोग होली के बाद बेतिया के अमुआमन जील से चालू होगा परियाटकों के सभी उपकरण 15 मार्च 2022 के बीच वहां पहुँच जाएगा मंत्री निकाया कि पहले प्रयोग के तौर पर अमुआमन में आधुनिक उपकरणों का आ प्रभार में रहना परता है लेकिन इसे केंदर के संचालन पर कोई असर नहीं है सभी केंदर सही डंग से चल रहे हैं बावजूद इसके अगर किसी भी सदस किसी केंदर की जानकारी देना चाहते हैं तो हम उस केंदर की जाज भी जरूर कराएंगे बिहार की विधान परिशद में गुरुवार को प्रभारी ग्रीह मंत्री विजेंदर यादावने राजद के रामचंद्र पुर्वे की ओर से अल्पसूचित प्रस्न का जवाब देते हुए काया कि राज सरकार साइबर अपराद रोकने के लिए संकल्पित है इसके लिए कई कदम उठाये जा रहे हैं इसके लिए सभी जीलों में चोहतर साइबर क्राइम और स्पेसल मीडिया यूनिट का गठन किया गया है इससे अनुसंधान के लिए जरूरी उपकरन भी दिये गया है उन्होंने काया कि सरकार ने ऐसी घटनाओं के होट स्पोट की चिन्हित कर कांडो के उद्वेतन और अपराधियों की गिरपतारी के लिए विश्तित कारियोजना भी तयार की है वहीं कई संगठित गिरोहों को पहचान कर उनके नेटपर को ध्वस्त करने की कारवाई लगातार की जा रही है अपराधियों की पहचान कर उनकी गिरपतार पर गुरारू रेलवे स्टेशन के समीब गुरुवार की सुभा लूप लाइन पर बम मिलने से हडकंप मज गया कहा जा रहा है कि बंद के दौरान नक्सलियों दौरा इस घटना को अंजाम दिया गया है सुरक्षा बलो दौरा बम को डिफ्यूज करने के बाद लोगों ने र प्लास्टिक बम में दो तार निकले हुए थे सुचना के बाद मौके पर टिकारी डिफ्यूज कुमार के अलावा गया रप्यप के कमांडेट मनोज कुमार चौहान रेल थानाध्यक्स संतोष कुमार सिंग रफिगंज पोस्ट इंस्पेक्टर आरेन मुर्मो सब इंस्पेक वो CRPF की टीम पहुँच गई इसके कुछ देर बाद बम निरोदक वो डॉग स्कुराइड टीम भी पहुँच गई बम निरोदक दस्ते के पहुँचने के बाद बाम को डिफ्यूज करने की कारवाई शुरू की गई दोपहर एक बज़ कर बाइस मिनट पे बाम को डिफ्य जांच कराई जा रही है सर्वे अधिकारी रगुराम वर्मा ने बताया कि भागलपूर के बाद अब पटना रीजन के गंगा बेसिन में एरियल सर्वे सुरू होगा भागलपूर रीजन का काम पूरा हो गया है पठना रिजन में दुसरे विमान से सर्वे होगा पहले विमान का मेंटेनेंस के लिए कोलकाता भेजा जा रहा है इस विमान से कोलकाता रिजन के गंगा बेसिन में सेस सर्वे का पुरा काम किया जाएगा एरियल सर्वे के दोरान गंगा नदिस समेत इसके दोनों और दस किलोमेटर तक फोटो लिया गया है पीते एक सपता के दोरान भागलपूर, मुंगेर, खगडिया, नवगचिया, अनुमंडल, कटिहार, पूर्णिया, साहिबगंच से सटे गंगा बेसिन का एरियल सर्वे किया गया था यह सर्वे, मंगलादेश के सुंदर्वन, कूलकाता, मंदरगा, साहिबगंच, भागलपूर, पटना, प्रयागराज, वहरिद्वार, होकर, गोमुक, गलेसियर तक हो रहा है आर में इसी सत्र से राज के पॉलिटेकनिक संगस्थानों में हिंदी भासा में पढ़ाई सुरू हो जाएगी राज सरकार के सुसासन काईरक्रम 2020-25-7 निश्चय पार्ट 2 के तहट यहाँ निडने लिया गया है कि तकनिकी सिक्षा को हिंदी में पढ़ाया जाएगा सभी पॉलिटेकनिक संगस्थानों में अंग्रेजी के अतिरिक हिंदी में भी तकनिकी सिक्षा दिलाए जाएगी जवाब देने का विकल्प मिल सकेगा आज के सुरक्यों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ इसाथ वीडियो अगर पसंद आए लाइक परमेट शेयर करना ना भूए